बात करेंगे आरक्षण की। आरक्षण में भी धार्मिक आरक्षण की। क्योंकि चुनाव में सारी पार्टियों से सबसे ज्यादा इंपुट इसी पर आ रहा है। ये साथ है कि भारत के सम्विधान में धार्मिक आरक्षण का कोई प्राभधान, कोई व्यवस्था नहीं धार्मिक आरक्षन का मुद्दा दूसरे चरण के चुनाव से पहले करनाटक और तेलेंगाना से उठा था और अब छटा चरण आते आते अपने पीक पर है बंगाल में कलकत्ता हाई कोर्ट के फैसले ने इसे नया हाइप दे दिया है धार्मिक आरक्षन के मुद्दे में कितना दम है खुद मुसल्मान इस बारे में क्या कहते हैं आपको बताएंगे पहले सुने, सात्वे चरण के प्रचार में आज धार्मिक आरक्षन पर क्या क्या कहा गया इंडी गडबंदन वालोंने रातो रात ओबीशी बना दीया था और ओबीशी का जो हग का वो उनको दे दिया था एसा करके इंडी गडबंदन ने ओबीशी के हग पर डाका डाल दिया आप बारतिय जंता पार्टी को 400 पार करा दो चार सो पार करादो के मुस्लिम आरक्षन रद करकर हम पिछडा आती पिछडा को देने का काम भारतिय जनता पार्टी करें। जबरन OBC में घुशेड करके उन्हें ये आरक्षन दिया था। खाते में डाल देने का है। बीजेपी के इस नेरेटिव को ममता बैनर जी ने और दम दे दिया। पड़न लखो बीजेपी का सर्ट्रिपेट कैंसेल ओभीछी। ओभीछी। आमी बोलची कैंसेल नाई। अथो तारातारी कैंसेल करा जाए ना। तुमार राइदेयान बीजेपी राइदान तुमार राइके मान ची ना। तुमार राइके चैलेंज कोड़े आमरा उच्चो अधालते जाबो। एवां गर्कर होले, गॉल्मेंट जाने, की कोड़े एटा के रोखा कोरते होए। आर इलेक्षान चोल छे। इलेक्षान रागे। एटा बदमाईशी नौए। एटा चोक्कान तो नौए। यहां ममता पहली नहीं है। लालू यादव पून मुस्लिम आरक्षन की बात बोलकर चार घंटे में पलट गए थे। अब समाजबादी पार्टी के सांसद स्टी हसन ने कहा है कि मुसल्मान इंडी आलायन से उमीद लगाए बैठा है। OVC भी बोल रहे हैं, मुसल्मान पून आरक्षन का हगदार है। हम स्रिफ ओट डालने वाले बनकर रहे गहें, ओट लेने वाले नहीं बन सके। हम एक ATM की मिशीन बन चुके है। अगर 4% रिजर्वेशन किसी ने करा है, किसी सरकार ने करा है, तो इतनी तकलीव मोदी जी को क्यों हो रही है। क्या देश का मुसल्मान इस देश का नागरिक नहीं है। सम्विधान का अनुछेत 15 और 16 कहता है कि धार्मिक आरक्षन संभब नहीं है। लेकिन यहाँ अंदेशा धर्म को जाती के लिफाफे में डाल कर आरक्षन देने पर जा रहा है। Zee News ने इस बारे में देश के मुसल्मानों का मन भी चटोला है। आपको वो भी सुनना चाहिए। उसक्तितर् हमें जाए ने थिपाफे में। जब यहाँ जाइन ना ना चाहिए जो भी सलकारी वाय। मिलना दोनव को जाहिए। मुसल्मनों को भी और हिंदू को भी लेकिन दर्मit का अधार पन नहीं है। मिलना चाहिए। जब सब मिंदूओं को मिल रहा है तो मुस्लिम को भी मिलना चाहिए। मुसल्मानों को हक मिलना चाहिए तो इंडिया गंदर मुसल्मानों के लिए जब यह कर देंगे, कोई नहीं करेगा। चोटे काम करते हैं मुनासिब हैं क्योंके हम वतनी हैं ना हम लोग हिंडूस्तानी हैं। हर शीज में, वद्योगमें, कामधमधें में, आप आगए बढ़ाऊं ने मुसल्मान को।